आज हम इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की उस बहुचर्चित मां से आपको रूबरू कराने वाले हैं जिन्हें आपने कई बड़ी फिल्मों में मां के किरदार में देखा है।
भाई साहब, मुझे भीख नहीं, मुझे इज्जत की रोटी चाहिए। मेरा बच्चा भूखा है, मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ भाई साहब।
अरे मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, माफ करो मुझे।
Anjana Mumtaz जी को kamal amrohi जी ने बतौर एक्ट्रेस लॉन्च किया। फिर वो गुजराती, हिंदी और Marathi फिल्मों में बतौर मुख्य कलाकार दिखीं, किंतु उनकी पहचान फिल्मी मां के रूप में कैसे बनी, चलिए जानते हैं उन पहलुओं को अंजना जी की जुबानी सिनेमाजी diary direct dil se में। Anjana Mumtaz का जन्म एक Marathi परिवार में हुआ। उनके जन्म का नाम विद्या मांजरेकर था। चलिए जानते हैं विद्या का बचपन कैसा था।
मेरा जन्म बॉम्बे में हुआ। अ, मैं बॉम्बे की हूँ, महाराष्ट्रियन हूँ। 1949 में मेरा जन्म हुआ, जनवरी फोर्थ में, 4 जनवरी को। और हम 3 भाई बहन हैं। मैं सबसे बड़ी हूँ, मेरी एक छोटी बहन है और छोटा भाई है। हम लोग कोंकणी महाराष्ट्रियन हैं। मेरी मम्मी कारवार की है, कोंकणी है, और मेरे डैडी गोवा के। से हुआ कि, अ, मेरे डैडी से छुप छुप के मैं डांस करती थी। हमारी पूरी बिल्डिंग के लिए मैं एक जोकर जैसी थी कि कुछ भी हो जाए बिल्डिंग में कि सब लोग, अ, चलो आज संडे है बैठ जाओ। और मेरा नाम विद्या था, विद्या मांजरेकर नाम था मेरा। तो विद्या, चलो विद्या आज डैडी है या नहीं है, पहले देखते थे डैडी नहीं है, सो गए दोपहर को, चलो सब बैठ के पूरी बिल्डिंग के बच्चे हैं सब, और उनकी माएँ भी साथ में, सब मेरी मम्मी भी साथ में, सब बैठ के चलो अभी आज इसकी एक्टिंग करो, उसकी एक्टिंग करो, ये करो, के एन सिंह की एक्टिंग करो, उस ज़माने में के एन सिंह बहुत चलते थे, उनकी एक्टिंग करो, हर चीज़ की विलन की करो, कॉमेडी करो, और सबकी मैं एक्टिंग करती थी और डांस भी करती थी। तो एक बिल्डिंग में मैं एकदम एक इंटरटेनर जैसे होते वैसे होती थी। मेरे डैडी बहुत नाराज़ होते थे, मुझसे तो नहीं होते थे मगर मेरी माँ से होते थे कि तुम अपनी बेटी को करना क्या चाहती हो, ना वो पढ़ रही है ना कुछ कर रही है, ये सब क्या हो रहा है, मुझे तो कुछ ठीक नहीं लग रहा है। मैं एक्ट्रेस ऐसे बन गई कि मेरी माँ जो थी वो बहुत शौकीन थी फिल्मों की, और वो हमेशा चाहती थी कि मेरी 2 बेटियाँ हैं, उसमें से एक बेटी को मैं एक्ट्रेस बनाऊंगी। मगर एक्ट्रेस कैसे बनाए, मगर, मगर वो बचपन से ही मुझे कुछ ना कुछ एक्ट्रेस बनने के लिए कुछ ना कुछ सोचती थी कि इसे मैं क्या करूं। तो उसने सोचा कि चलो मैं इसको डांस से शुरुआत करती हूँ। तो उसने मुझसे, मुझे डांस से शुरुआत की।
एक मास्टर को बुला लेके आई और उनको कहा कि मेरी बेटी को डांस सिखाइए, तो वो मुझे डांस सिखाने लगे।
मां के शौक के चलते उन्होंने डांस सीखना शुरू किया और यहीं से शुरू हुई उनके जीवन की अनोखी कहानी।
ऐसे करते करते जो मास्टर जो मुझे पढ़ाने आते थे, सिखाने आते थे जो डांस, उन्होंने कहा कि मैं pakeezah की, pakeezah फिल्म की शूटिंग हो रही है, तो आप शूटिंग देखने आएंगी? मेरी मम्मी से पूछा तो मेरी मम्मी ने कहा हाँ आएंगे ना, कब आना है? बोले कि वहाँ पे मुजरा, मुजरा का डांस है और वो डांस में बहुत सारे मुजरे के कोठे बनाए हुए, तो कोठे में एक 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 कोठे में एक एक मास्टर जी को डांस मास्टर के तौर पे रखा गया है। और मेन एक्ट्रेस जो है meena kumari, वो meena kumari के लिए लच्छू महाराज है, जो वो उनको डांस सिखाएंगे, उनके मास्टर हैं सिर्फ उनके। और बाकी जो कोठे में जो लड़कियां होंगी उनके लिए अलग मास्टर हैं। तो उसमें से मुझे एक मास्टर करके चुना गया है। तो मैं, मुझे अभी मैं डांस सिखाने आपको नहीं आ सकता हूँ, मुझे वहाँ जाना पड़ेगा शूटिंग के लिए, एक महीने की शूटिंग है। तो हमने कहा, हमने कहा फिर हमें शूटिंग तो देखने मिलेगी ना आपके साथ? बोले हाँ मैं आपको लेके जाऊँगा। तो हर सैटरडे संडे जब स्कूल की छुट्टी होती थी, वो मुझे और मेरे मम्मी को फिल्मिस्तान स्टूडियो, स्टूडियो में लेके जाते थे। तो वहाँ पे हम लोग वो बिठा देते थे और इतना बड़ा सेट लगा हुआ है pakeezah का। और मैं तो छोटी थी, मैं कुछ दस, ग्यारह, दस ग्यारह साल की थी, दस ग्यारह साल की थी। और देखते थे आंखें ऐसे फट गई है कि इतना बड़ा सेट, इतना सब कुछ। तब तक तो हमने सिर्फ सेट देखा है, वो लड़कियां पूरी ऐसे घूम रही है, डांस कर रही है, कोठे का क्या क्या लाइटिंग चल रही है, इतना बड़ा सेट कि लाइफ में मतलब हम लोगों को ऐसा लग रहा था हम लोग कहाँ, कौन सी नगरी में पहुंच गए, कौन सी जगह पहुंच गए, ऐसा कभी देखा ही नहीं था लाइफ में। और मास्टर जी ने तो हमको वहाँ पे एक जगह पे बिठा दिया और आप यहीं बैठिए क्योंकि फुल पूरा वो लाइटिंग, पूरी लाइटिंग की हुई है और अभी चलेगा। और शॉट चल रहा है, वही मुजरे का डांस चल रहा है, पूरा सब पूरा लड़कियां डांस कर रही है, उन्हीं का शॉट चल रहा है। बाजार में लोग आ रहे जा रहे, जैसे होता है मुजरा में, मुजरा होता है तो कैसे लोग जाते, तो वैसे हो रहा था। हमने सोचा फिर ए, एक बार गए, दो बार गए, जो मेन meena kumari उन्हें तो हमें हमने कभी देखा ही नहीं, क्योंकि यही देख रहे हम लोग, डांस ही देख रहे और मुजरा जैसे हो रहा है वैसे देख रहे और शूटिंग देख रहे। तो अभी कैसे करें, हमने पूछा हमारे मास्टर जी को कि हम meena kumari को मिल सकते हैं? वो बोले नहीं, वो कब आती है क्या आती है नहीं मालूम है, और जब आती हैं तो सिर्फ उन्हीं का शूटिंग होता है, और उन्हीं का शूटिंग होता है तो किसी को आने नहीं देते वहाँ पे, सिर्फ उनका ही काम होता है, फिर सारा काम बंद कर देते, जितना उनका पोर्शन होता है उन्हीं का शूटिंग होता है। तो फिर ठीक है, अभी क्या कर सकते हैं। तो फिर भी हम लोग जाते थे हर सैटरडे संडे, जैसा एक हो गया कि चलो एक शूटिंग देखने जाना है, चलते थे। एक दिन ऐसे ही शूटिंग शूटिंग के लिए मैं गई, मेरे मेरी मम्मी, वहाँ हम लोग शूटिंग चल रही थी। चलते चलते लंच टाइम हो गया और लंच टाइम हो गया तो हम लोग लंच हो गया तो सब लोग ऐसे जा ही रहे थे, सारे लोग वहाँ के और भी सारे आर्टिस्ट थे, जूनियर आर्टिस्ट थे, बहुत सारे लोग थे, उसमें से सब जा रहे थे। जाते जाते एक गाड़ी हमारे हमारे एकदम सामने एक गाड़ी रुक गई और गाड़ी रुक के हम लोग भी रुक गए। रुक गए तो देखा तो वहाँ गाड़ी में से meena kumari उतर गई। तो मैं एकदम सामने, मैं और मेरी मम्मी ऐसे खड़े हो गए। उतरते ही उन्होंने मेरी तरफ देखा और मुझे कहा कि तुम्हारा नाम क्या है? मैंने मैं एकदम ही यही हो गई कि अब क्या बोलूं मैं, क्योंकि कभी सोचा नहीं था, सोचा था कि इनसे मिलेंगे मगर ये नहीं सोचा था कि अचानक ऐसे एक इंसान जैसे सामने आ गया और पूछेगा कि तुम्हारा नाम क्या है। मैंने कहा मेरा नाम विद्या है। विद्या? विद्या नाम तो बहुत अच्छा है, विद्या विद्या नाम तो पढ़ाई पढ़ाई का होता है। क्या हाँ, तो बोलिए कि तो तुम तुमने पढ़ाई की है? मैंने कहा अभी पढ़ रही हूँ मैं। अच्छा, तुम यहाँ पे शूट क्या करने आई हो? मैं शूटिंग करने आई, शूटिंग देखने आई, सॉरी। तो अच्छा शूटिंग देखने आई हो, तो ठीक है, तो तुम ऐसे करो, तुम आया करो शूटिंग देखने के लिए, मगर पढ़ाई छोड़ के मत आना, तुम आ जाना। और अपने सेक्रेटरी से कहा कि ये जब भी लड़की, ये बच्ची आएगी तो इनको आने देना और मेरी शूटिंग जहाँ चलेगी उनको वहाँ बिठाना। मेरे मास्टर तो बहुत खुश हो गए, अरे वाह, आपको तो इतनी बड़ी परमिशन मिल गई, meena kumari के पास बैठ के आप डांस देखेंगे, शूटिंग देखेंगे, इससे बड़ी और क्या बात चाहिए, वाह। मैंने कहा चलो तो अब तो आएंगे आएंगे। दूसरे सैटरडे संडे फिर शूटिंग पे हम चल दिए। फिर वही उनसे उन्होंने कहा था कि उनके मेकअप मैन से भी पहचान करके दी थी, मेकअप मैन तो महाराष्ट्रियन थे और हम भी महाराष्ट्रियन थे, तो ज़्यादा अच्छा हो गया। तो उन्होंने हमें ले गए उनके मेकअप रूम में। मेकअप रूम में गए तो वही लंच टाइम पे ही वो आती थी ज़्यादा करके, सुबह सुबह नहीं आती थी। तो चलो, तो बैठ गए मेकअप रूम में, बिठा दिया। लंच टाइम हो गया तो उनके घर से खाना आ गया था, हमें कहा खाना खाओ, तो हमको खाना भी खिला दिया। उसके बाद फिर मेकअप पे बैठ गई, वो भी हम बैठ के देख रहे कि वो मेकअप कैसे करती है, सारा कुछ देखा। उसके बाद सेट पे लेके गई, सेट पे उनके रिहर्सल शुरू हो गई लच्छू महाराज के साथ, बिरजू महाराज थे शायद के लच्छू महाराज। तो उसके बाद फिर डांस की शूटिंग हो गई। वो शूटिंग चलते, शूटिंग हो ही रही थी, रिहर्सल हो ही रही थी, इतने में उनके हस्बैंड kamal amrohi आ गए, वही तो डायरेक्टर थे फिल्म के। तो वो देख रहे थे कि क्या चल रहा है, कैसे करना है, क्या करना है, कैसे खड़ा रहना है, वो सारे चीज़ें समझा रहे थे मीना जी को कि अब यहाँ से यहाँ आना है, यहाँ आप खड़े रहना है, यहाँ करना है, ऐसे सब बता रहे थे। सारा कुछ हो गया और पता नहीं अचानक उन्होंने बोल दिया कि अभी शूटिंग आज नहीं करते हैं, अभी इतनी रिहर्सल ही काफ़ी है, हम कल इसकी शूटिंग करेंगे। पैक, शूटिंग पैकअप हो गई।
हम खड़े बैठे हुए थे वहाँ पे, हमें समझ में आया कि अब हम क्या करें, वहाँ तो खड़े हैं, करें क्या। तो इतने में उनकी वही मीना जी की नज़र पड़ गई मुझ पर, तो बोले कि आ जाओ इधर, आ जाओ इधर आ जाओ, हाँ आ जाओ। फिर अपने हस्बैंड से मिला, ये लड़की है, इनको अपनी इनको फिल्म में काम करने का शौक़ है, अगर आप आपकी फिल्म में कोई रोल है हमारी फिल्म में तो इनको दीजिए। तो kamal amrohi ने देखा, वो चश्मा ऐसे ऊपर नीचे करते कि क्या इसको मैं रोल दूँ, <laughs> ना ये छोटी है ना ये बड़ी है, इसको मैं क्या रोल दूँ। और मेरी ऐसी फिल्म है, मतलब मुजरे वाली pakeezah फिल्म है, इसमें मैं इनको क्या रोल दूँ। तो उन्होंने कहा कि ऐसा करो तुम तुम पढ़ाई अपनी पूरी करो और पढ़ाई पूरी करने के बाद तुम आ जाना मेरे पास।
फिल्म इंडस्ट्री की बात कुछ ऐसी ही है, यहां कुछ भी हो सकता है। ऐसा ही हुआ anjana mumtaz के साथ भी।
जब मेरी पढ़ाई पूरी हो गई तो हमने सोचा कि चलो kamal amrohi से एक बार मिल लेते हैं। तो उनके घर गए, तो घर गए मिले, meena kumari भी थी उनसे, वो भी मिली। पढ़ाई पढ़ाई हो गई क्या? नहीं, यहाँ हो रही है, पढ़ रही हूँ मैं अभी भी। तब तक मैं हो गई थी चौदह साल की, तेरह चौदह साल की थी। तो इस बीच दौरान pakeezah रुक गई, इन दौरान तो pakeezah रुक गई तो शूटिंग क्या हुआ हमें पता चला कि ऐसे ऐसे हो गया है। तो kamal amrohi और meena kumari के अपने आप, आप अपने उनके प्रॉब्लम्स शुरू हो गए। तो अभी शूटिंग तो होगी नहीं pakeezah की, pakeezah बंद हो गई है। ओ ठीक है। और फिर अचानक एक दिन उनके kamal amrohi के ऑफिस से फ़ोन आया कि kamal amrohi एक फिल्म बनाना चाहते जिसका नाम है शंकर हुसैन, और उसमें आपको दो हीरो है, उनकी बहन का रोल करना है। तो हमने कहा ठीक है, बहन का रोल करना है तो करेंगे। और उन्होंने कहा कि आप ऑफिस में आइए, कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है। ठीक है, हम ऑफिस गए और उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। मैंने बहन के रोल के लिए, जिसमें हीरो थे संजीव कुमार और फिरोज़ खान, और एक नई लड़की जिसका नाम था अल साहिबा, जो kamal amrohi ने रखा था। तो उन्होंने मुझे बहन के रोल के लिए, दो भाई थे जो हीरो थे, उनकी बहन के रोल के लिए मुझे उन्होंने चुना। हमने कहा हाँ ठीक है करेंगे। और उसके बाद फिर एक दिन अचानक जब शूटिंग शुरू हो रही थी, तो शूटिंग के कुछ मुझे लग रहा है दस पंद्रह दिन पहले kamal amrohi के ऑफिस से फिर एक आदमी आया, उनका सेक्रेटरी, और उन्होंने कहा कि पिक्चर का मुहूर्त है कुछ पाँच छः दिन के बाद और उस फिल्म की हीरोइन आप हैं। तो हमने कहा हम कैसे हो सकते हैं, हम तो हो नहीं सकते, मैं तो बहन का रोल करी, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है हमने। तो बोले नहीं आप ही हैं। तो हमने कहा ठीक है। और उनको समझ में नहीं आ रहा क्या आ रहा है। हम उस उस बात को भी हमने कहा ठीक है, अगर हैं हम तो देखेंगे सोचेंगे, अगर मैं तो बहन का ही रोल करने, हम तो करने जा रहे हैं। और फिर नेक्स्ट दूसरे दिन मुहूर्त है, उसके एक दिन रात को फिर वही इंसान आ गए और वो आके कहने लगे कि कल मुहूर्त है और आपके ऊपर है। मेरे ऊपर, हमारे ऊपर कैसे हो सकता है, क्योंकि फिल्म की हीरोइन तो आप ही हैं। नहीं, हीरोइन तो आपने एक लड़की को लिया है जिसका नाम अल साहिबा है, तो मैं कैसे हो गई, मैं तो विद्या मांजरेकर हूँ। तो उन्होंने, और विद्या मांजरेकर के नाम से मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। तो उन्होंने कहा नहीं अल साहिबा तो अभी आप ही हैं। तो हमने कहा आप हमसे कैसे भी करके कमाल साहब से बात करवाइए, हमसे उनसे बात करनी है। नहीं बात आप ऐसा कीजिए कि आप कल शूटिंग पे ही आके उनसे मिलिए, वो कल शूटिंग पे ही आपको मिलेंगे। ठीक है, कब आना है, कितने बजे आना है, सुबह सात बजे आपके पास गाड़ी आ जाएगी और आप शूटिंग पे आएंगे। ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। हम पूरा परिवार सारे, जबकि हीरोइन का रोल मिल रहा है तो सारा परिवार ही शूटिंग के लिए गए। तो वहाँ बैठे, फिर kamal amrohi आए रूम में, मेकअप रूम में। फिर उन्होंने कहा कि अभी तुम इस फिल्म की हीरोइन हो, तुम्हारा ये नाम है, हीरोइन का नाम कुलसुम है और ऐसा आज का सीन है। तो मेरे मम्मी डैडी ने कहा कि मगर हम बहन से हमारी बेटी हीरोइन कैसे हो गई? तो उन्होंने कहा कि वो वो हीरोइन थी, उन, उनको काम नहीं करना था, तो हमको तो हम लोगों ने ये डेट फिक्स की थी, तो हमें इसी डेट पे करना था, तो अभी ये आपकी बेटी रहेगी, मगर एक शर्त है कि आपकी बेटी का नाम हम अल साहबा अल साहिबा रखेंगे। अल सबा रखेंगे? ये कैसे हो सकता है, हम तो हिंदू हैं, हिंदू में अल सबा नाम तो नहीं होता है, हमारा हमारी बेटी अल साहबा नाम से कैसे एक्ट्रेस बन सकती है? उन्होंने कहा यही हमारी एक शर्त है और कोई शर्त नहीं, क्योंकि हमें तो यही नाम से हम हमने पब्लिसिटी की है, हमारी हीरोइन अल साहबा है, हम बताना हम नहीं चाहते कि कुछ प्रॉब्लम्स ऐसे हमारी फिल्म के लिए हुआ है। तो फिर मेरे डैडी बहुत नाराज़ हो गए, नहीं ऐसा हो नहीं सकता है। मगर मेरी मम्मी किसी तरह से भी अपनी बेटी को फिल्म लाइन में डालना चाहती थी, उनको बस उनकी बेटी काम करे फिल्म में और मौका मिल रहा है।
विद्या अलसभा तो बन गई, बड़े डायरेक्टर के साथ काम करना भी तय हो गया, लेकिन अभी अलसभा का अंजना बनना बाकी था।
तकदीर का ही खेल है देखा जाए तो। उसी दौरान मेरे उनके kamal amrohi के यहाँ से खबर मिल गई कि मीना जी चाहती हैं कि pakeezah शुरू करें और उनको काम करना चाहती हैं ताकि pakeezah कंप्लीट हो जाए, जो अधूरी फिल्म है उनको वो पूरा करना चाहती हैं। तो खुशी की बात है, बहुत अच्छी बात है। तो फिर उन्होंने कहा कि अभी जो हमारी फिल्म है जो अभी हमने शुरू की है वो अभी हम लोग थोड़ा रोक देते हैं और मीना जी की तबीयत भी ठीक नहीं रहती, ये अधूरी फिल्म है, इतने करोड़ों रुपए लग गए इस फिल्म के लिए, तो इसे हमें पूरा करना ज़्यादा ज़रूरी है देन ये फिल्म शुरू करने से। ये तो हम कर भी सकते, बाद में एक साल की बात कर सकते, तो कोई कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। और उन्होंने फिर pakeezah शुरू कर दी, उसको रोक दिया, pakeezah शुरू कर दी। और pakeezah शुरू होते, pakeezah के दौरान ऐसा हुआ कि मीना जी की तबीयत कभी ठीक रहे तो शूटिंग शुरू हो जाए, कभी एकदम बिगड़ जाए तो फिर दो दो तीन तीन चार चार महीने तक उनकी शूटिंग नहीं हो। तो ऐसे कर कर के उसमें निकल गए तीन साल, तीन चार साल निकल गए। कि बहुत सारे ऑफर्स आने लगी तो हमने फिर कमाल साहब से कहा कि हमें ऑफ़र आ रही है, अब क्या करें, हमें, हम कब तक ऐसे बैठे रहेंगे, आप हमें कुछ बता दीजिए कि हमको कब तक रुकना है, हम रुकने के लिए तैयार हैं। तो उन्होंने कहा मैं आपको कैसे बताऊं कि कब तक आपको रुकना है, क्योंकि मेरी सिचुएशन ऐसी हो रही है, मैं कुछ भी नहीं बता पा रहा हूँ आपको कि ये सारा कुछ मीना जी की हेल्थ के ऊपर है और मुझे ये फिल्म अभी पूरी करनी है, मेरा इतना पैसा लगा हुआ है, तो आपकी मर्जी, अगर आप क्या चाहती हैं आप सोचो, मैं तो चाहूँगा कि आप रुकिए और मेरी इस फिल्म के बाद मैं आपकी फिल्म, ये फिल्म शुरू करूँगा। मगर हमें, हम नहीं रुक पा रहे थे। तो फिर उन्होंने कहा ठीक है, फिर मैं कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर देता हूँ, आप बाहर काम कीजिए, मगर अब मैं आपको अपनी फिल्म में नहीं ले सकता हूँ। तो ठीक है, कोई बात नहीं। और फिर मैं वापस अल साहबा थी जो थी वो फिर मैं वही विद्या मांजरेकर के नाम से फिर मैं फिल्म इंडस्ट्री में आ गई। मुझे सबसे पहले महमूद ने साइन किया और बस फिर उनके घर पे आना जाना शुरू हुआ। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हारा नाम जो है हर वक्त मेरे नाम से ही हर हर चीज़ अटक जाती थी, तो ये विद्या नाम मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, तो मैं तुम्हारा नाम, मैं अभी एक फिल्म में काम कर शूटिंग करके आया हूँ, उस फिल्म का नाम है राम और श्याम, जिसमें हीरोइन का नाम है अंजना, तो मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारा नाम अंजना रखूँ, मुझे जो बहुत अच्छा लग रहा है, तो विद्या की जगह पे अंजना रखते हैं। ठीक है, अंजना तो ठीक है ना, तो उन्होंने मेरा नाम अंजना रखा और अंजना के नाम से फिर वापस मेरी फिल्म इंडस्ट्री में शुरुआत हुई। अलसाबा चली गई, <laughs> विद्या मांजरेकर भी हो गया और अंजना नाम से मैं फिल्म इंडस्ट्री में इस तरह से आई।
महमूद साहब ने बनाई वो फिल्म नहीं वो फिल्म नहीं बनाई, उन्होंने दो फूल बनाई उसके बाद, बहुत बाद में। और उसके बाद फिर वो इसी तरह से फिर मुझे बाहर की बहुत सारी, फिर उनके डैडी जो थे वो मुमताज़ अली, महमूद भाई के भाई डैडी, तो वो मुमताज़ अली एस मुखर्जी, शशिधर मुखर्जी, वो फिल्मालय के हैं मालिक हैं जो, उनके दोस्त थे। तो वो उनके यहाँ, उनके फिल्मालय में जाना आना बैठना उठना था, हर वक्त उनके यहाँ जाते थे। वो फिल्म बना रहे थे संबंध, और संबंध में उन्होंने उन्होंने अपने बेटे को, उनका बेटा हीरो था देव मुखर्जी, और उस फिल्म के लिए उनको हीरोइन चाहिए थी। उस फिल्म के लिए उन्होंने पहले राखी को साइन किया था, जो अभी राखी गुलजार हैं, और उनका हस्बैंड राखी, राखी जी का हस्बैंड अजय कश्यप, वो इस फिल्म के डायरेक्टर थे संबंध के। तो ऐसा हुआ कि उन्होंने, अजय विश्वास ने कहा कि मैं, वो कलकत्ता से आए थे अपनी वाइफ को लेके, उनको भी एक्ट्रेस बनना था, तो उन्होंने शशिधर मुखर्जी से कहा कि मैं, मेरी वाइफ को इस फिल्म में हीरोइन लीजिए। तो उन्होंने कहा नहीं, मैं हस्बैंड वाइफ दोनों को साथ में नहीं ले सकता हूँ, या तो आपको लूँगा या तो वाइफ को लूँगा। तो फिर ऐसा हुआ तो उन्होंने नहीं लिया राखी को, और मुमताज़ अली ने कहा कि मैं, मेरे बेटे ने अभी एक हीरोइन साइन की है, आप मिल लो उससे और देखो आपको ठीक लगे तो आप उसको साइन कीजिए। और उन्होंने मुमताज़ अली ने मुझे ऑफिस में उनके साथ लेके गए, वहाँ मैं, मैं मुखर्जी साहब से मिली और उन्होंने मुझे पसंद किया और मुझे उन्होंने साइन कर लिया। और फिर मैं संबंध की हीरोइन अंजना नाम से मैं संबंध की हीरोइन बन गई। और वो बंगाली ग्रुप था पूरा, तो बंगाली ग्रुप होने की वजह से विभूति मित्रा जो वो भी बंगाली, बंगाली थे, तो उन्होंने शशिधर मुखर्जी से कहा कि मैं एक फिल्म बनाना चाहता हूँ और मुझे हीरोइन चाहिए। तो उन्होंने कहा मैंने अभी एक लड़की को साइन किया है अंजना नाम से, अंजना लड़की से, लड़की को साइन किया है, तो आप देखो उससे मिलो और उसको साइन कर लो, बहुत अच्छी है। ठीक है, उन्होंने देखा और महुआ में उन्होंने मुझे ले लिया। इसी तरह से पूरा बंगाली ग्रुप जो था, तो दो चार बंगाली ग्रुप में मैंने उस टाइम पे सब पिक्चरें साइन की। उसमें से कुछ फिल्में बनी, कुछ फिल्में नहीं बनी। महुआ बनी, संबंध बनी, और संबंध से मुझे काफ़ी काम मिला, फिर महुआ से भी काफ़ी काम मिला और अंजना नाम से मैं इस इंडस्ट्री में आ गई।
हम दोनों मिलकर भगवान से प्रार्थना करेंगे कि तुम्हारी महुआ तुम्हें मिल जाए।
तुम ही मेरी महुआ हो, तुम ही मेरी महुआ हो।
अपने दिल और नजरों से कहिए कोई और जगह तलाश कर ले, वरना ऐसा थप्पड़ मारूंगी कि दिन में तारे नजर आने लगेंगे। हम पुलिस वालों की पहुंच तो एक ही बड़े घर तक है। कौन सा? जेल खाना। <laughs> तो फिर वहीं से किसी को पकड़ ले।
तो अब बीइंग मैं महाराष्ट्रियन हूँ तो मेरी, मेरे मम्मी डैडी चाहते थे कि मैं मराठी फिल्मों में काम करूँ, और dada kondke उस ज़माने में के बहुत बड़े डायरेक्टर, एक्टर, प्रोड्यूसर्स थे। तो हमने कहा हाँ ठीक है हम करेंगे, और मैं मराठी फिल्मों में बिज़ी हो गई। कुछ हिंदी फिल्मों को मुझे छोड़ना पड़ा ये मराठी फिल्मों की वजह से, और मैं मराठी, वो मराठी फिल्में मैंने चार फिल्में की dada kondke के साथ, जो सुपर डुपर हिट थी उस ज़माने में।
कौन कौन सी फिल्में छोड़नी पड़ी आपको हिंदी में?
हिंदी में मैंने पहली तो मुझे सावन भादो आई थी, जो सावन भादो मैं, अ, उन्होंने, मैं सावन भादो का पूरा कॉन्ट्रैक्ट मेरा हुआ उनके साथ सावन भादो के लिए, मगर सावन भादो में नया, नया, नया ही लड़का था नवीन निश्चल <laughs> और, और फिर सारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ, मेरी शूटिंग का सारा डेट्स, डेट्स दी गई, मगर ये dada kondke और सावन, सावन भादो के बीच में <laughs> हम लोग फिर फंस गए कि अभी dada kondke तो सबसे बड़े हैं, मरा-, मराठी के बहुत बड़े प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं, अब ये नवीन निश्चल के साथ मुझे, अ, एक नया लड़के के साथ मैं काम, काम करूँगी। तो फिर हमने सोचा कि dada kondke की फिल्म करें, और हमने वो सावन भादो छोड़ दी और उन्होंने फिर रेखा को लिया उस फिल्म में, और वो फिल्म बहुत ही हिट हो गई सावन भादो। मगर म-, मेरी मराठी फिल्म भी उतनी ही हिट हुई जितनी सावन भादो की, आंधळा मारतो डोळा।
अंजना का करियर अच्छा चल रहा था और यही वो वक्त था जब उनके जीवन में दस्तक दी उनकी मोहब्बत ने।
तो सारे एयर इंडिया का हम, हम लोगों की पूरी फैमिली, तो उसी फैमिली में मेरे, अ, हस्बैंड जो है साजिद, वो उन लोगों को, उन, उनके पास उनका आना जाना था और हमारा भी आना जाना था। तो साजिद ने उसी, उसी इसमें मुझे देख लिया। उन्हें नहीं पता था कि मैं क्या करती हूँ, कौन हूँ। वो कलकत्ता से, वो कलकत्ता से आए थे, वो फिल्मी बैकग्राउंड से नहीं थे, वो किसी को जानते नहीं थे, फिल्मों के, फिल्मों के बारे में तो वो पता ही नहीं था, क्योंकि वो ऐसे फैमिली से आए थे। तो, तो उन्होंने पूछा मुझे कि तुम क्या करती हो? मैंने कहा मैं कुछ भी नहीं करती हूँ। कुछ भी नहीं करती हो? कुछ भी कैसे कोई नहीं कर सकता है। तो इसी तरह से हमारी मुलाकात होती रही, होती रही। उसके बाद फिर बस हम दोनों का फिर प्यार हो गया। और अभी क्या करें, शादी, शादी का, शादी का वक्त आ गया। मेरे मम्मी डैडी को पता चल गया कि मैं एक मुसलमान लड़के से प्यार कर रही हूँ। तो घर में बहुत सारे झगड़े हुए कि नहीं ये नहीं हो सकता है। काफ़ी ये मुसलमान हिंदू की वजह से हमारे फैमिली में बहुत सारी चीज़ें हो चुकी है, ये फिल्म की वजह से भी। अब मैं मेरे तुम्हारे डैडी के साथ हूँ, क्योंकि मेरे डैडी बहुत नाराज़ थे पहले ही अलसबा और इसकी वजह से तो नाराज़ ही थे, अब ये, ये शुरू हो गया। तो उन्होंने कहा कि मेरी मम्मी ने कहा अब मैं तुम्हारे डैडी को नाराज़ नहीं कर सकती, हम तो तुम्हें शादी करने देंगे ही नहीं। कोई दूसरा लड़का होता हिंदू तो हम ज़रूर करने देते, अगर मुसलमान है हम करने नहीं देंगे।
तो अब क्या करें, ठीक है। फिर मैंने मेरे हस्बैंड जो आज है, तो उस वक्त तो मेरे बॉयफ्रेंड थे, <laughs> तो मैंने उनसे कहा कि शादी हो नहीं सकती, ये बहुत कड़ा एकदम ज़बरदस्त हिंदू मुस्लिम है और मैं बहुत पक्की महाराष्ट्रियन हिंदू लड़की हूँ, ये तो बड़ी समस्या हो गई। तो बोले ठीक है फिर नहीं करते हैं शादी। मैंने कहा कैसे नहीं करते हैं शादी, शादी तो करनी है। तो बोले नहीं, शादी तभी करेंगे जब तुम्हारे मम्मी डैडी राज़ी हो जाएंगे।
अपनी मोहब्बत को पाने के लिए अंजना सबसे लड़ गई और अपने करियर को भी दाव पर लगा दिया। लेकिन कहते हैं ना, सच्ची मोहब्बत के सामने तो खुदा को भी झुकना पड़ता है, और यही हुआ अंजना के साथ भी।
मेरे साथ मेरी मम्मी शूटिंग पे आना बंद हो गई थी और बात भी नहीं कर, कर रही थी। वो पहले जैसा माहौल हमारे घर में नहीं था। मेरी बहन रोज़ रोती थी कि नहीं ऐसा नहीं करो, प्लीज़ ऐसा मत करो, छोड़ दो उसको, उसमें क्या है रखा है, क्या रखा है, ऐसा क्यों कर रही हो, छोड़ दो, घर का माहौल देखो ठीक नहीं लग रहा है, तुम काम छोड़ रही हो, काम नहीं कर रही हो, ऐसे मत करो। और प्रोड्यूसर्स लोग आके आ रहे हैं, पूछ रहे हैं क्या हो रहा है, क्यों नहीं कर रही है काम, क्या वजह है, क्या है। और कुछ फिल्में मैंने मेरी मम्मी से कह दिया था कि अब मैं काम भी नहीं करना चाहती क्योंकि मेरा दिल नहीं लग रहा है काम में, क्योंकि आप मुझे शादी करने के लिए दे ही नहीं रही, नहीं इस लड़के से तो देंगे ही नहीं, तो ठीक है तुमको। तो मैंने कहा ठीक है फिर मुझे कहीं क-, कुछ भी नहीं करना है, काम भी नहीं करना है, घर के बाहर नहीं जाना है, मैं घर पे ऐसे ही बैठे रहूँगी। यकीन नहीं करेंगे, सात साल मैं ऐसे ही रही, मैंने काम भी नहीं किया, अपने कैरियर को छोड़ दिया, सब कुछ छोड़ दिया, काम छोड़ दिया, इतना सब कुछ छोड़ दिया सिर्फ एक प्यार के लिए। तो बस मेरी मम्मी डैडी हार गए, सात साल हो गए। तो उन्होंने कहा कि नहीं बुला लो उसको, अब कुछ कर नहीं सकते, शादी फिक्स कर दो। और हमें कहा कि चलो ठीक है आप लोग शादी कर लो, और शादी करनी है अभी चलो दो दिन में शादी करेंगे। दो दिन में शादी कैसे करेंगे, कपड़े कैसे बनेंगे शादी में, चलो ठीक है एक टेलर मिल गया, उसको कह दिया कि तुमको शरारा बनाना है ताकि थोड़ा बहुत तो कुछ मुस्लिम तरीके से कपड़े पहनूं, कुछ तो लगे कि कुछ तो थोड़ा सा लगे, और शरारा बना दो। शरारा बना दिया। और दो दिन के अंदर जितने सारे फ्रेंड्स थे, जितने सारे लोग थे, जब भी जब भी जा रहे हैं रास्ते में सब फ्रेंड्स को बोल दिया कल हमारी शादी है आ जाना, कल हमारी शादी है पाँच बजे शाम को आ जाना, शाम को आ जाना, ये एड्रेस दे दिया, यहाँ यहाँ एड्रेस है, वहाँ पे पहुँच जाना। और शादी में पचास पचास साठ लोग थे, हमारे फ्रेंड्स लोग ही थे, क्लोज फ्रेंड सब आ गए थे। और, अम, रजिस्टर शादी हुई हमारी। और <clears throat> शरारा मेरा आ गया, मगर मेरा दुपट्टा तैयार नहीं था, दो दिन में दुपट्टा नहीं हो रहा था, कैसे करके वो दुपट्टा जैसा भी था वैसा दे दो, मगर शादी करनी है। अगर कहीं मम्मी डैडी ने फिर कहीं उनके, अम, विचार अगर बदल गए तो ब-, प्रॉब्लम हो जाएगी, तो शादी कर लो पहले, उसके बाद जैसा भी हो जाए।
अंजना anjana mumtaz बन गई थीं और वो दोबारा से काम करना चाहती थीं।
वीरा वाली, मेरी किस्मत खोटी थी, आपका कुछ कसूर ना है जी।
ऐसे में उन्हें कमबैक का मौका मिल गया।
और उसके बाद फिर मुझे ये बुनियाद सीरियल मिल गया। जो मेरा राखी भाई था वो किसी एक एक्टर के साथ, किरण जुनेजा के साथ काम करते थे, उनके सेक्रेटरी थे। तो उन्होंने कहा कि एक बुनियाद सीरियल बन रही है और उनको एक कैरेक्टर चाहिए उस फिल्म सीरियल के लिए, आप करेंगी? तो मैंने कहा हाँ करूँगी, अभी इतने साल का मेरा गैप हो गया फिल्म इंडस्ट्री में, तो मैं चाह चाहती हूँ काम करना, मगर देखिए अगर मुझे तो आपको रमेश सिप्पी ने उनके ऑफिस में बुलाया मिलने के लिए, आप आ, आएंगी? मैंने कहा ज़रूर आऊँगी। और मैं गई। रमेश जी ने मुझे फ़ौरन वहीं पे मुझे साइन कर लिया कि मेरे इस कैरेक्टर के लिए आप एकदम सूट हो रही है। और बुनियाद में मुझे मिसेस ब्रिजभान के, के रोल के लिए उन्होंने लिया, विजय विजेंद्र घाटगे की वाइफ के रोल के लिए। और उन्होंने मुझे ये कहा कि छब्बीस एपिसोड के बाद आपकी एंट्री है। तो हमने कहा ठीक है कोई बात नहीं। तो उस वक्त तो मेरे पास तो काम था ही नहीं और मैं फिर उस बुनियाद में मेरा काम शुरू हो गया। जब बुनियाद में उस ज़माने में जब सीरी, बुनियाद सीरियल में टाइटल दे दिया जाता था एक्टर लोगों का सबका, जो आजकल नहीं होता है। आजकल कौन एक्टर काम कर रहे पता ही नहीं चलता है, सिर्फ प्रोड्यूसर डायरेक्टर का ही नाम होता है, एक्टर लोगों का नाम नहीं होता है। तो मुझे वो टाइटल में जब नाम के लिए मुझे पूछा गया कि आपका नाम क्या क्या डाले हम टाइटल में, तो हमने कहा अंजना, मेरा नाम तो अंजना है, अंजना के नाम से डालिए। तो उन्होंने कहा नहीं हम आपका नाम anjana mumtaz, आपका पूरा नाम क्या है? तो मैंने कहा मेरा नाम anjana mumtaz है। तो उन्होंने कहा हम आपका नाम anjana mumtaz ही डालेंगे, क्यों अंजना डालेंगे, ठीक है। तो हमने कहा ठीक है सही है। <laughs> तो anjana mumtaz, फिर मैं anjana mumtaz हो गई। मैं विद्या मांजरेकर से अलसबा हुई, अलसाहबा से अंजना हुई, अंजना से anjana mumtaz हुई। और फिर मेरी anjana mumtaz से फिल्म इंडस्ट्री में जर्नी शुरू हो गई। अब वो सीरियल तो बहुत हिट हो गया। उस सीरियल की भी ऐसी स्टोरी है कि उस जब सीरियल जब बन रहा था उस वक्त मेरे कैरेक्टर की तो बहुत तारीफ हो रही थी, मगर ऐसे मुझे काम की कोई ऐसी ऑफर नहीं आ रही थी। ऑफर आ रही थी जो उस फिल्म में जो ला, लाजो जी जो मेन कैरेक्टर था सीरियल का, उनको ऑफर आ रही थी माँ के रोल के लिए। तो और सारे बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स लोग बुनियाद के सेट पे आते थे उनको साइन करने के लिए, और मैं मैं भी वहाँ थी। तो वो उन्होंने कहा कि नहीं मैं तो नहीं काम करूँगी, इतने बड़े बड़े हीरो के माँ का रोल मैं क्यों करूँगी, माँ के रोल के लिए मैं तो नहीं करूँगी। उन्होंने कहा नहीं, और वो उनको सबको बोलती थी नहीं निकलो आप यहाँ से, मुझे काम नहीं करना है, माँ के रोल नहीं करना है। तो उन्होंने ठीक है, तो उनकी नज़र मुझ पर पड़ गई, क्योंकि वो सेट पे हम लोग रोज़ ही सेट पे जाते थे, काम हो या नहीं हो, हम लोग वहाँ पे शूटिंग पे हमारा जाना रोज़ का था।
तो उन्होंने देखा मुझे, तो मुझे पूछा कि आप ऐसे रोल है करेंगी? तो मैंने कहा हाँ करूँगी, क्यों नहीं करूँगी, मैं तो काम करने के लिए आई हूँ, माँ के रोल है या कुछ भी हो। और इस तरह से फिर मैं मेरा माँ के रोल का मैंने काम शुरू कर दिया।
निकल जा, निकल जा इस घर से इसी वक्त, रिश्वतखोर। मुझसे ज्यादा तेरा दर्द और कौन समझ सकता है। अपने आप को संभाल, सब ठीक हो जाएगा।
मैं मारूँगा इसको, हाँ?
ओहो, ठीक ही तो कह रहा है।
बहुत मारूँगा।
ये आप क्या अनाप शनाप बोल रहे हैं? कैसी शादी, किसकी शादी? जरूर आपने कोई सपना देखा। तुम्हें फुर्सत मिलेगी तब ना। कहाँ थी सुबह से तू? ये आनंद की तस्वीर है, जब वो सात साल का था। इसी तस्वीर के सहारे मैंने पिछले पंद्रह साल गुजारे हैं। देखो बेटा, ये जब इतनी जिद कर रहा है तो तुम्हें उसकी शादी में जाना ही चाहिए। अरे श्याम, श्याम, देख तो ये बछड़ा कहाँ चला गया?
बोल माँ।
कोई चुरा के तो नहीं ले गया?
जब उन्होंने मां के कैरेक्टर शुरू किए तो अंजना की उम्र ज्यादा नहीं थी, इसी वजह उनकी एक फिल्म को बंद भी करना पड़ा।
जब मैंने माँ के रोल शुरू कर किए थे तो उस टाइम पे भी मैं अकेली माँ थी, कोई दूसरी माँ ही नहीं थी, मैं ही कर रही थी। उल्टा जो दूसरी जो थी मेरे, मेरे ही बराबर की, मेरे ही उम्र की, वो मुझे जब भी मिलती थी बोलती थी क्यों तुमने काम शुरू किया इतना जल्दी, क्या ज़रूरत थी तुम्हें काम करने की, ऐसी ज़रूरत थी। अभी हमें भी आते हैं अभी फ़ोन कि माँ के रोल करो, हमें नहीं करना है, तुमने क्यों किया। हेमा मालिनी गई, हेमा मालिनी जी का मैंने माँ का रोल किया था। जब फर्स्ट डे मैं हेमा मालिनी जी के, हेमा जी के सेट पे गई थी और मेरा और उनका सीन था बेटी और माँ बेटी का, पीछे का नाम मैं भूल गई, नहीं खुद नहीं, डायरेक्टर थे आ, सावन भादो, सावन भादो के डायरेक्टर कौन, मोहन सहगल, मोहन सहगल थे, अनिल अ, विवेक ओबराय थे हीरो उस फिल्म में, हेमा, हेमा जी के साथ। हम्म, विवेक ओबराय थे, विवेक ओबराय नहीं, सुरेश ओबराय, उनके डैडी, विवेक के डैडी, वो थे हीरो उस फिल्म के, और मैं माँ थी और हीरो वो थे सुरेश ओबराय और हेमा जी। तो जब मैं पहले दिन, पहला माँ बेटी का सीन था, हेमा जी ने तो मुझे देखा नहीं था, और जब मैं गई सेट पे तो मुझे हेमा जी देख के बोलने लगी कि ये मेरी माँ है। तो मैंने कहा हाँ मैं आपकी माँ का रोल कर रही हूँ। बोली नहीं मगर मैं तो नहीं कर सकती आपके साथ काम, मेरे, मुझे, मेरे मुंह से निकलेगा ही नहीं माँ माँ करके, क्योंकि हमारी दोनों की उम्र एक ही है, मेरी और हेमा जी की। तो मैंने कहा कि नहीं मगर हेमा जी करना तो पड़ेगा, अभी सीन वैसा है, मैं तो आपकी माँ ही हूँ इधर और आप मेरी बेटी है, मैं तो वो तैयार हूँ करने के लिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं इसका कि मुझे आपको, आपको बेटी बोलने के लिए, तो आपको क्या प्रॉब्लम है? बोले नहीं मैं नहीं करूँगी। और फिर और एकदम परेशान हो गई, ये करने लगी, डायरेक्टर को बोलने लगी। अब मैं देख रही हूँ कि हो क्या रहा है। फिर आके मेरे पास बोलने की, why why you want to do my mother's role? कि हेमा जी, मैं, मुझे, मैंने तो सोच के ही मैं आई थी कि आपकी माँ का रोल मुझे पता है, मैं माँ, आपकी माँ का रोल कर रही हूँ। अभी आपने पूछना चाहिए था ना कि मेरी माँ को कि, कौन सी किस टाइप के ले रहे हैं आप, मुझे तो करना ही है, मुझे तो, मैं तो ये छोड़ने वाली ही नहीं हूँ। तो बहुत उन्होंने मुझे किया, नहीं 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 करना चाहिए था, नहीं बोलना चाहिए, इतनी यंग हो तुम, बहुत उन्होंने मुझे कोशिश की, ब्रेन वॉश करने की भी कोशिश की, फिर नहीं हुआ, मगर वो फिल्म बंद हो गई।
अच्छा।
शायद हेमा जी ने वो फिल्म में काम नहीं किया क्योंकि माँ बेटी का ही, बेटी की फिल्म थी वो, तो उनको नहीं लग रहा, शायद उनको नहीं, एक्ट्रेस हैं तो उनको नहीं लग रहा होगा कि मैं इसको माँ कैसे बोलूँ, और उनके अंदर से वो नहीं आ रहा होगा शायद, पता नहीं क्या होगा, तो फिल्म बंद हो गई।
ओके।
तो ऐसे भी कभी-कभी हो जाता है कि उस ज़माने में सिर्फ अकेली मैं ही माँ थी, तीन-तीन शिफ्टें करती थी क्योंकि और कोई माँ के रोल करने के लिए तैयार नहीं थी, क्योंकि मैं इतनी यंग थी, मैं कुछ तीस साल की, बत्तीस, तीस, तीस, इकतीस साल की थी और मैं माँ बन गई थी।
अच्छा।
असली ज़िंदगी में माँ बन गई थी और बड़े इन सब बड़े हीरो की भी माँ बन गई थी। तो उस, और उस ज़माने में बाकी जो हीरोइनें थी वो सब छोटी थी, यंग थी, और वो नहीं चाहती थी कि तीस साल की उम्र में इतने बड़े-बड़े हीरो की माँ बने। तो मैंने करना शुरू कर दिया था। साइन करते राकेश रोशन की फिल्में, मैंने दो फिल्मों में काम किया और भूल गई अभी मैं, सारे बड़े-बड़े यश जी के साथ काम किया। तो उन्होंने सारे माँ के रोल के लिए फिर तीन-तीन शिफ्ट में करती थी माँ के रोल के लिए, और मेरे लिए वेट किया जाता था। जब काला बाजार राकेश रोशन की फिल्म की शूटिंग चल रही थी तब मैं कर रही थी, उनकी कर रही थी दूल्हे राजा डायरेक्टर, उनकी फिल्म में काम कर रही थी। गोविंदा जी भी बहुत बिजी थे उस टाइम पे, और राकेश रोशन की फिल्म में मल्टी स्टार एक्टर्स थे सारे, जिसमें Anil kapoor थे, फराह थी, किमी काटकर थे, जैकी श्रॉफ थे और कादर खान थे, सब बड़े-बड़े एक्टर लोग थे और क्लाइमेक्स सीन चल रहा था। और राकेश रोशन तो खुद अपने ही इतने बड़े डायरेक्टर प्रोड्यूसर। और दो फिल्म की शूटिंग में, एक फिल्म की शूटिंग में दूसरी शूटिंग में मुझे आना है, आप यकीन नहीं करेंगे, मेरे लिए पूरे सारी यूनिट, इतने बड़े स्टार्स लोग मेरे लिए इंतज़ार करते थे कि मैं आऊँ, तो मैं आई, कपड़ा चेंज किया और शॉट के लिए मतलब मैं पहुँच गई। ऐस, ऐसा मैंने उस ज़माने में काम किया क्योंकि और कोई माँ थी ही नहीं, माँ रोल करने के लिए कोई तैयार ही नहीं थी। उसके बाद फिर सारी माएँ आनी शुरू हो गई कि सबने सोचा कि ये जब कर रही तो हम क्यों नहीं करें। फिर बाद में माशूमी आ गई, रीमा लागू आ गई, बीना जी आ गई, सारे सारे फिर सारे जितनी सारी एक्ट्रेस थी सब फिर माँ के रोल शुरू हो गए।
काम में इतनी मसरूफियत के वजह से अंजना अपनी फैमिली और बच्चे पर ध्यान नहीं दे पा रही थी, इसलिए वो काफी परेशान भी थीं।
बच, बच्चे की वजह से फिर मुझे लगा कि मुझे अपना काम को रोकना चाहिए। तो अब कैसे करें? मेरे हस्बैंड कभी पंद्रह दिन बॉम्बे में है, दस दिन बाहर है, फिर चार दिन बॉम्बे में है, फिर बाहर जा रहे आ रहे, उनका उनका काम ही ऐसा था, तो वो घर पे नहीं रह सकते थे। तो मेरा बेटा जो था वो नौकरों के हाथ में था, आया लोगों को मैंने रख, रखा था और मैं शूटिंग करती थी, कभी-कभी साथ में भी लेके जाती थी। हमें ऐसा लगा कि ये माहौल ठीक नहीं है बच्चे के लिए, घर पे नौकर के साथ बच्चे को रहना, और मैं काम कर रही हूँ और काम की वो ऑफर्स आ ही रहे आ ही रहे, तो अब क्या करें। तो फिर हमने, मैं शूटिंग पे थोड़ी सी ऐसे उदास ऐसे बैठी रहती थी। मैंने डिम्पल के साथ एक शूटिंग कर रही थी एक फिल्म में, तो डिम्पल ने मुझे पूछा क्या हुआ आप अंजना जी, आप क्यों आज ठीक नहीं लग रही है, मूड नहीं लग रहा है ठीक। मैंने कहा डिम्पल ऐसी ऐसी बात है, मेरा बेटा, मैं शूटिंग काम कर रही हूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं काम छोड़ूं क्या करूँ क्या क्या करूँ, मेरा बटे मेरे हस्बैंड तो बॉम्बे में नहीं रहते ज़्यादा दिन, तो मैं क्या करूँ, तो मुझे बहुत टेंशन हो रही है, नौकरों के हाथ में मैं अपने बच्चे को रखना नहीं चाहती। मेरी माँ आके मेरे मेरे बच्चे को देखती है, मगर वो कहाँ तक देखेगी, मेरे भाई की भी शादी हुई है, उसके भी बच्चे हैं, उसे भी देखना है मेरी माँ को, मेरी बहन की शादी हो गई जो मेरे बेटे को देखती थी पहले, अब मैं क्या करूँ। तो बोली उसको बोर्डिंग स्कूल में डाल दो। मैंने कहा ये बोर्डिंग स्कूल में तो हम नहीं डाल सकते हमारे बच्चे को, हमारा बच्चा हमसे दूर हो जाएगा, हम कैसे डालें हमारे बच्चे को। तो उस दौरान किमी काटकर के साथ भी मैं शूटिंग कर रही थी, सड़क उसमें अपना राकेश रोशन की फिल्म में। तो वो बोली, किमी काटकर की मम्मी ने कहा नहीं किमी भी तो बोर्डिंग स्कूल की है, तो वो तो नहीं ख़राब हुई है, वो तो बुरी नहीं हुई है, वो तो बहुत अच्छी लड़की है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता बोर्डिंग में बच्चे ख़राब नहीं होते हैं, अच्छे होते हैं, अपने ऊपर होता है। <coughs> आप बच्चे को समझाना कि आपने बोर्डिंग स्कूल में अपने बच्चे को क्यों रखा है। तो ठीक है। तो फिर मेरे अपने मेरे अपने हस्बैंड से मैंने डिस्कशन किया कि मैंने कहा ऐसे सेट पे डिम्पल मुझे कह रही है, डिम्पल ने कहा मेरी, मैंने अपनी दो दो बेटियों को रखा है स्कूल में, मेरी दोनों बेटियां बोर्डिंग स्कूल में पढ़ रही है और मैं काम कर रही हूँ। कि मेरी मम्मी भी बोल रही मैं काम, मेरी बेटी काम, मैं तब काम कर रही थी, मेरी बेटी को मैंने बोर्डिंग स्कूल में डाला था। ठीक है अभी आप डालिए। तो मैंने डिम्पल से कहा अभी कैसे करूँ मैं, तो बोली आप मेरी बेटियाँ जिस स्कूल में है पंचगनी में, न्यू एरा है स्कूल में, वहाँ आप डालिए। तो वो बोली मैं जब जाऊंगी, मेरे मम्मी डैडी जब जाते मेरे बेटियों को मिलने के लिए, आप जाना। हम गए, वहाँ से हम प्रिंसिपल से मिले और रुस्लान का नाम हमने उस स्कूल में डाल दिया जब रुस्लान छः साल का था।
और तब उसके बाद मैंने काम शुरू किया, काफ़ी काफ़ी काम किया मैंने। मगर हर महीने मैं और मेरे हस्बैंड रुस्लान को मिलने हम लोग स्कूल में जाते थे, बोर्डिंग स्कूल में, पंचगनी में, और उसको हर महीने हम लोग मिलते थे और उसको ये समझाते थे कि तुम्हें हमने बोर्डिंग स्कूल में इसलिए नहीं डाला है कि तुम खराब बच्चे हो, नॉटी बच्चे हो, तुम बहुत अच्छे बच्चे हो, सिर्फ इसलिए डाला है कि तुम्हारे मम्मी के पास टाइम नहीं है, तुम्हारे डैडी के पास टाइम नहीं है, और हम नहीं चाहते कि तुम नौकरों के हाथ में बड़े हो। तुम्हारे नाने के पास भी टाइम नहीं है, इसलिए कि तुम्हारे मामा के बच्चे भी हैं, तुम्हारी मासी नहीं है अभी, वो चली गई है दुबई में <laughs> शादी करके, <clears throat> तो अब कोई भी नहीं है बड़ा घर में, तो अभी तुम्हें इसी स्कूल में रहना है। तो हर वक्त हर महीने उसके दिमाग में हम लोग डालते गए डालते गए। दस साल वो बच्चा बोर्डिंग स्कूल में न्यू एरा में था।
समय अपनी गति से आगे बढ़ता रहा। अंजना जी अपनी फिल्म्स और सीरियल्स के शूट्स में काफी बिजी थीं, लेकिन साथ ही उन्होंने अपने बेटे और परिवार का ख्याल भी रखा।
और मैं घर पे, मेरे हस्बैंड घर पे हैं और मैं शूटिंग कर रही हूँ, तो मुझे ऐसा लगा कि मैं ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे, बारह बजे घर आ रही, मेरे हस्बैंड ने खा लिया, मेरे बेटे ने खाना खा लिया है और मैं अपना मेरा खाना रखा हुआ है, मैं खाना अपना लेके खा रही हूँ, और वो भी अभी एक बजे मैं सोने जा रही हूँ, वो भी बात कर रहे हैं मगर वो भी वेट कर कर के थके हुए हैं। मुझे भी सुबह उठ के सात बजे जाना है दूसरी शूटिंग पे, तो मैं ज़्यादा बात भी नहीं कर पा रही हूँ। फिर मुझे यही दिमाग में कि मुझे सुबह उठना है और मुझे अभी सोना है खाना खा के, तो मैं उसी टेंशन में सोने जा रही हूँ। तो मुझे जब मैं काम कर रही तो मैं खुश होके काम नहीं कर रही थी, मुझे ऐसा लगा कि मैं कुछ ठीक नहीं कर रही हूँ। मेरे हस्बैंड रिटायर हो गए और मैं अभी भी मेरा शौक को ही पूरा कर रही हूँ, काम, ये मेरा जो काम है उसको मैं कर रही हूँ। जबकि एक आर्टिस्ट का शौक एक्टर का एक्टर होना है, एक्टर का शौक क्या होता है, उसको काम करना है, एक्टिंग करना है। तो मैंने सोचा कि नहीं, ये जो मैं कर रही हूँ मैं ठीक नहीं कर रही हूँ, मेरी फैमिली बिखर जाएगी मेरे काम की वजह से। तो मैंने मेरे हस्बैंड को मैंने कहा कि आप रिटायर हो गए ना, अब मैं भी रिटायर होना चाहती हूँ। तो बोले नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं करना, तुम कोई वजह से किसी दबाव से नहीं करना, क्योंकि तुमने इतने साल बीच में मेरी वजह से काम छोड़ा था, मुझे याद है सात साल तुमने काम नहीं किया था अपनी जवानी के दिनों में जब तुम्हारा पीक टाइम था, वो पीक टाइम में तुमने मेरे लिए काम छोड़ दिया था, और आज फिर वही तुमको काम इतना मिल रहा है, और ये भी अभी तुम्हारा भी पीक टाइम है, मिल रहा है तुमको काम, और तुम मेरी वजह से फिर काम छोड़ोगी, ये मैं नहीं चाहता हूँ, तुम सोचो।
मैंने कहा नहीं, मैंने सोचा है, मुझे पता नहीं क्यों मुझे अंदर से कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि मैं घर आती हूँ मुझे लग रहा है कि मैं सुबह जाती हूँ रात को आती हूँ, कोई मतलब बच्चे को नहीं देख रही हूँ, बेटा तो बड़ा हो गया, जवान हो गया है, और ना मैं आपको ठीक से देख रही हूँ, आप घर में अकेले बैठे हुए हैं, ना कुछ कभी हम कोई प्रोग्राम किसी की शादी में जा रही हूँ तो मैं नहीं हूँ शादी में, आप अकेले जा रहे हैं, इसलिए कि शादी के लिए अगर मैं किसी डायरेक्टर प्रोड्यूसर को कहूँ कि मुझे आज जल्दी छोड़ दीजिए, मुझे आज जल्दी जाना है, कहीं कहीं बाहर जाना है, मेरे फ्रेंड के बेटे की शादी है, मुझे जाना है, उसके बाद कोई वजह से वो मुझे छोड़ते नहीं थे, दस बजे छोड़ देते थे। जब दस बजे मैं घर आके तैयार होकर शादी के लिए जाऊँ, तब तक तो शादी की जो सारे लोग शादी ख़त्म होके बाहर गेट के पास खड़े हुए मुझे मिलते थे। ऐसी शादियों में भी मैं गई हूँ जो शादी हो गई है मेरे फ्रेंड्स लोगों के, बच्चे लोगों के, और बाहर दरवाजे के पास हम लोग खड़े हैं और बस सलाम दुआएं हो रही है, मुबारक बातें हो रही है, जो गिफ्ट दे दे दिया और बस आगे, मतलब शादी का कुछ मतलब नहीं है। और मैं मैं सोचती ये किस लिए मैं कर रही हूँ, क्या मुझे समझ में नहीं आ रहा है, या पैसे के लिए कर रही हूँ, या मैं अपने शौक पूरा करने के लिए कर रही हूँ, क्या नाम फेम इसके लिए कर रही हूँ। बहुत मैंने सोचा, मैं सोचते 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 मैं समझ में नहीं आया। मेरे हस्बैंड के साथ मैंने बहुत डिस्कशन किया, वो बोले नहीं मैं तो तुम्हें नहीं कहूँगा कि तुम काम छोड़ो, तुमने काम छोड़ा है, बहुत सेक्रीफाइस किया इसी काम की मेरी वजह से भी, तो नहीं ये तो नहीं हो सकता है। फिर मैंने, रुसलान बड़ा हो गया था तब तक, तो फिर मैंने रुसलान से पूछा कि रुसलान तुम मुझे बताओ, ऐसा ऐसा हो रहा है मेरे साथ, मैं क्या करूँ। तो उसने कुछ भी नहीं सोचा, कहा मम्मी छोड़ दीजिए काम। मैंने बोला क्या तुम बिना सोचे समझे एकदम मुझे बोल रहे कि छोड़ दो काम? हाँ मम्मी आप काम छोड़ दो। कि मैंने कहा किस लिए? बोले कि नहीं मुझे लग रहा है कि पप्पा को छोड़कर आपको काम नहीं करना चाहिए, फैमिली घर और आप, आपको आपको अभी घर पे रहना चाहिए, और मैं अभी बड़ा हो गया हूँ, मैं इस इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ और आप भी शूटिंग पे जा रही है, मैं भी शूटिंग पे जा रही हूँ, ऐसा माहौल मैं भी नहीं चाहता हमारे घर में हो कि दो लोग इस घर में मेकअप बॉक्स लेके सुबह सुबह उठ के जा रही है शूटिंग के लिए। मैं जाऊंगा, मैं काम करूंगा, तो आप छोड़ दीजिए। तो मुझे लगा कि अब मुझे काम छोड़ना चाहिए, मेरे बेटे ने मुझे कहा है कि काम छोड़ो।
Anjana Mumtaz जी ने फिल्म इंडस्ट्री में कई उतार चढ़ाव देखे, जिंदगी को भी बड़े करीब से देखा, हर पहलुओं को भरपूर जिया और आने वाली पीढ़ी को भी बताया कि एक एक्टर भी फिल्म इंडस्ट्री में रहकर वर्क लाइफ बैलेंस कर सकता है। उन्होंने कई यादगार किरदार निभाए जो फिल्म इंडस्ट्री के इतिहास का एक अटूट हिस्सा हैं और सिनेमाजी परिवार anjana mumtaz जी के इस योगदान को सलाम करती है।